हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके इस यूट्यूब चैनल Knowledge knorr में। दोस्तों, आज की वीडियो किसी टॉपिक से रिलेटेड न होकर रेलवे की एक लापरवाही को बताती है, जिसे मेरे एक सब्सक्राइबर साहिब जान ने वीडियो क्लिप के थ्रू भेजा है, जिसमें रेलवे की एक बहुत बड़ी लापरवाही सामने आ रही है। दोस्तों, यह क्लिप शाहगंज और Khatara railway station के बीच का है, जो कि शाहगंज से जौनपुर को जाती है। दोस्तों, जिस लोकेशन का यह वीडियो है वह शाहगंज रेलवे स्टेशन से 6 किलोमीटर दूर पोल संख्या 856/2 के पास की है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस जगह पर ट्रेनें कितनी स्पीड में जा रही हैं, जिसमें हजारों यात्री बैठे हुए हैं। लेकिन जिस TRACK से ये ट्रेनें दौड़ रही है उसके नीचे लगे स्लीपर्स की ये हालत है, जो कि रेलवे की एक बहुत बड़ी लापरवाही है। दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ की एक नहीं बल्कि कई सारे स्लीपर्स पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हैं, जिसके ऊपर लोहे की TRACK है जिस पर ट्रेनें दौड़ रही है। दोस्तों, ट्रैक्स की पकड़ को बनाए रखने के लिए स्लीपर्स पर क्लैंप लगाए जाते हैं, लेकिन यहाँ के सारे क्लैंप्स गायब हैं, यानी कि पटरी भगवान के भरोसे है। दोस्तों, ट्रैक्स के नीचे लगे स्लीपर्स ही ट्रेन की पूरी लोड को ऑब्जर्व करते हैं और बैलेंस में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, लेकिन यहाँ स्लीपर्स का कोई रोल ही नहीं है, क्योंकि यह पूरे तरह से टूटे हुए हैं। इसके अलावे ट्रैक्स के बीच में गैप को मेंटेन करने के लिए स्लीपर्स में लगे क्लैंप्स ट्रैक्स को पकड़ कर रखते हैं, लेकिन यहाँ क्लैंप्स नहीं होने के कारण ट्रैक्स के बीच की जो गैप मेंटेन की जाती है वह नहीं हो पाएगी, जिससे ट्रेन के डीरेलमेंट होने का खतरा हो सकता है। दोस्तों, यह वीडियो क्लिप भेजकर उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट करी है कि इसे सभी लोगों को दिखाइए ताकि इसे जल्दी से बदला जा सके, जिससे कोई अनहोनी ना हो। दोस्तों, हम जानते हैं कि हमारी इंडियन रेलवेज एक बहुत बड़ी नेटवर्क है और सभी जगह एक साथ नजर रख पाना थोड़ा मुश्किल जरूर है, लेकिन वहां के लोगों की सतर्कता भी इसमें बहुत जरूरी होती है, जो कि रेलवे को सूचित करके बता सकते हैं, जिससे किसी हादसे को टाला जा सकता है। दोस्तों, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि जल्दी से जल्दी इस समस्या को सही किया जा सके। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जुड़े रहिए इस चैनल के साथ। Thank you for watching friends.